दोस्तों, आज मैं आपको गरीब की नवरात्रि की कहानी सुना रही हूँ। ये कहानी है वीरपुर गांव की। चौधरी भानु प्रताप गांव का एक अमीर आदमी था जिसको पूरा गांव जानता था। गांव उसकी गांव में एक बड़ी हवेली, ज़मीन जायदाद और सब कुछ उसके पास था। चौधरी भानु प्रताप के परिवार में उसकी पत्नी, इकलौता बेटा भरत और बेटे की पत्नी रमा थे। भरत की शादी को कई साल हो गए थे, पर रमा की गोद अभी तक सूनी थी। बहुत इलाज कराने और दिखाने पर भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। रोज़ाना बांझ बांझ सुनकर रमा दिन भर उदास रहने लगती थी। चौधरी के घर सोना नाम की एक महिला काम करने आती थी। वो हमेशा देखती और सुनती थी कि रमा को हर कोई बांझ कहकर ताने दे रहा है, पर वह गरीब करती भी तो क्या करती। नौकरानी होने के कारण वह चुप हो जाती थी। एक दिन शारदा अपने साथ अपने बेटे को ले आई। शारदा अपने बेटे से कहती है, बेटा इधर उधर मत घूमो, एक जगह बैठ जाओ और मुझे काम करने दो। रमा उस बच्चे को देखकर बहुत खुश हो जाती है। वह उसको बहुत प्यार करती है और गोदी में उठा लेती है, मानो उसकी सारी ममता वह उसी बच्चे पर उड़ेलना चाहती हो। सोना कहती है, मालकिन आज मेरी सास मंदिर चली गई, घर में कोई नहीं था, इसलिए मुझे अपने बेटे को साथ लाना पड़ा। तभी उसकी सास वहाँ आ जाती है और रमा से कहती है, एरी रमा बहू, ये क्या हो रहा है? तेरे अपने तो बच्चे होते नहीं हैं, अब दूसरे के बच्चों को ही खिला तू तो इस काम वाली के बच्चे को खिला रही है। तुझे पता है ये दिन ये लोग कितने कितने दिन नहीं नहाते हैं। छी छी छी, अब रसोई में मत जाना बिना नहाए, नहाना जाना हो तो नहा के जाना। सोना नौकरानी चुपचाप अपने बच्चे को लेकर वहाँ से चली जाती है। रमा फिर उदास हो जाती है। सास के ताने उसके कानों में बार बार गूंज रहे थे। धीरे धीरे दिन बीतने लगे। एक दिन रमा सोना से कहती है कि तुम्हारा बेटा मोनू कैसा है, अब तुम अब उसको अपने साथ नहीं लाती। सोना, नहीं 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 मालकिन, मालकिन ने मोनू को साथ लाने से मना किया है। वो कहती है कि अगर मैं उसे साथ लाती हूँ तो मैं दिन उसके साथ लगी रहती हूँ और मैं काम पर ध्यान नहीं देती हूँ। वो एक खिलौना उसको देते हुए कहती है कि यह खिलौना तुम अपने बेटे मोनू को दे देना। पर वो सोना कहती है, नहीं नहीं मालकिन, इतने महंगे खिलौनों से मेरा बेटा नहीं खेलेगा। रमा कहती है, सोना तुम्हें भी एक बांझ के हाथ से लेने में ऐतराज़ हो रहा है? कहीं और लोगों की तरह तुम्हें भी तो नहीं लग रहा कि मैंने इसमें कोई जादू टोना कर दिया है? नहीं नहीं मालकिन, मुझ जैसी गरीब के बच्चे के लिए इतने महंगे खिलौने दे रहे हैं आप, ये तो मेरे लिए बड़े सौभाग्य की बात है।
और आप अपने आप को बार बार बांझ मत बोला करो, इसमें आपका कोई दोष नहीं है। सोना खुशी खुशी वह खिलौना लेकर अपने घर चली जाती है। अपने घर पहुंचकर वह अपने पति और सास को सारी बात बताती है। सोना की सास बोलती है, बेचारी रमा बहू, भगवान उसकी सूनी गोद भर दे तो वह भी दुनिया के तानों से बच जाए। वो हम जैसे गरीबों के लिए कितना सोचती है। उसका पति बोला, एरी सोना, तू अपने काम से ही मतलब रखा कर, चौधरी की बहू से नहीं। बस अपना काम ख़त्म करके सीधे घर आया कर। तुझे पता नहीं इन अमीरों का क्या भरोसा, तेरे ऊपर ही कोई इल्ज़ाम न लगा दे कि हमारी बहू को भड़काती रहती है, समझी। अगले दिन जब सोना वहाँ जाती है तो रमा को बहुत दुखी पाती है और वह उसको बताती है कि उसको चैत नवरात्र के बारे में बताती है और कहती है कि कल से माँ दुर्गा के नवरात्र प्रारंभ हो रहे हैं और वो भी उन, उनका व्रत रखे और श्रद्धा भाव से पूजा करे तो माँ अम्बे उसकी हर मनोकामना पूरी करेंगी। रमा कहती है कि मुझे कौन रखने देगा, ना ही मुझे पूजा करने देंगे, मैं कैसे रखूँगी और कैसे पूजा करूँगी नौ दिन। सोना कहती है तो कल से आप ना मेरे घर आ जाना और मैं वहीं पे आप पूजा पाठ कर लेना, मेरे साथ ही पूजा करना और नौ दिन का व्रत करना। वो रोज तब से वह रोज़ नौ दिन वहाँ उसके घर जाती है और पूरा श्रद्धा और भक्ति से निष्ठा के साथ पूजा अर्चना करती है। नौवें दिन वह वहाँ कंजकों को भी जिमा देती है। उसकी भक्ति से भगवान इतने प्रसन्न हो जाते हैं, माता इतनी प्रसन्न हो जाती है उसकी भक्ति और निष्ठा को देखकर कि माँ उस पर उसकी गोद भर देती है। और जैसे ही उसकी गोद भरती है सब कुछ अपने आप ठीक होने लगता है। उसके सास ससुर, उसके गली मोहल्ले वाले जो उसे बांझ बांझ का ताना कह देते थे बार बार, अब वो कोई नहीं कहता है और सब उसका सम्मान करते हैं। उसकी गोद माता के आशीर्वाद से भर जाती है। कहते हैं जो भी नौ दिन माता का श्रद्धा भक्ति भाव से नौ दिन व्रत पूजा अर्चना करते हैं, माता उनकी हर मनोकामना को पूरी करती है। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching. Happy Navratri.